यहाँ पर सात जिलों में कोविड वैक्सीनेशन शुरू हो गया है और यूपी के सात जिलों में वैक्सीनेशन लखनऊ, वाराणसी, कानपुर, प्रयागराज, गोरखपुर, बरेली और मेरठ में वैक्सीनेशन 18 से 44 साल तक के लोगों को टीका लगाया जा रहा, टीकाकरण चल रहा है और कोविड से ज्यादा प्रभावित जिलों में वैक्सीनेशन शुरू कर दिया गया है। तो आपको बता दें, सरकार की तरफ से एक बड़ा फैसला लिया गया है और एक मई यानी कि आज से 18 साल के ऊपर के लोगों को वैक्सीनेट किया जा रहा है। तो आपको बता दें, प्रयागराज, गोरखपुर में भी वैक्सीनेशन किया जा रहा है, बरेली, मेरठ में भी वैक्सीनेशन चल रहा है और यूपी में सबसे ज्यादा प्रभावित जिलों में वैक्सीनेशन शुरू हो चुका है। तो लखनऊ के सात जिलों में वैक्सीनेशन शुरू हो गया, यूपी के सात जिलों में कोविड वैक्सीनेशन चल रहा है। लखनऊ, वाराणसी, कानपुर, मेरठ, प्रयागराज, गोरखपुर और प्रयागराज में भी वैक्सीनेशन चल रहा है, बरेली, मेरठ में भी वैक्सीनेशन शुरू हो गया है। तो आपको बता दें, आज से वैक्सीनेशन का चौथा फेज शुरू हो गया है। इसमें 18 साल के ऊपर के लोगों को वैक्सीनेट किया जा रहा है। आपको बता दें, यूपी में सबसे ज्यादा प्रभावित चार जिलों में यहां पर वैक्सीनेशन शुरू हो गया। 18 प्लस के लोगों को वैक्सीनेट किया जा रहा है और आपको बता दें, इसके लिए आप आरोग्य सेतु ऐप पर कोविन पोर्टल पर जाकर के वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। चलिए इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे संवाददाता जुड़ गए हैं। मेरठ से हमारे साथ नरेंद्र जुड़े हैं, लखनऊ से संजय सिंह चौहान हमारे साथ हमारे संवाददाता जुड़े हैं और प्रयागराज से धीरेन्द्र हमारे साथ हमारे संवाददाता जुड़ गए हैं। सबसे पहले रुख करेंगे प्रयागराज का। धीरेन्द्र हमारे साथ हमारे संवाददाता हैं। धीरेन्द्र, प्रयागराज की अपडेट दीजिए, कितने बजे से यहां पर वैक्सीनेशन शुरू हुआ है और क्या कुछ तैयारियां हैं?
देखिए, प्रयागराज में वैक्सीनेशन शुरू हो गया है। सुबह 11 बजे से इसका वैक्सीनेशन शुरू होना हो गया है। यहाँ पर जो लक्ष्य रखा गया है 3000 लोगों का वैक्सीनेशन कराया जाएगा, जिसके लिए शहरी इलाकों में अलग केंद्र बनाया गया है और ग्रामीण इलाकों में अलग करा बनाया गया है।
हम्म।
कुल 10 केंद्र बनाए गए हैं, जो शहरी इलाके में 6 केंद्र हैं और 4 ग्रामीण इलाकों में हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म।
जो सेंटर्स बनाए गए हैं जिसमें तेज बहादुर सपूत चिकित्सालय है, डफरीन है, रेलवे हॉस्पिटल है, राम मनोहर लोहिया जो नेत्र चिकित्सालय है, वहां पे जो वैक्सीनेशन का सेंटर है वहां पर लोग पहुंच रहे हैं और वैक्सीनेशन के लिए पहले रजिस्ट्रेशन करवाए हैं और रजिस्ट्रेशन जिस मोबाइल से कराए हैं उनको सूचित किया गया।
हम्म।
अब वो वैक्सीनेशन सेंटर पे पहुंच गए हैं और वैक्सीनेशन का काम शुरू हो गया। जी
बिल्कुल, चले हमारे साथ हमारे संवाददाता नरेंद्र भी मेरठ से जुड़े हुए हैं। नरेंद्र, मेरठ की अगर बात की जाए तो लगातार ग्रामीण क्षेत्रों में भी काफी तेजी से कोरोना वायरस फैलता हुआ नजर आ रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों के लिए क्या कुछ तैयारियां की गई, कितने केंद्र यहाँ पर वैक्सीनेशन के लिए बनाए गए?
देखिए, शहर से सटा हुआ एक केंद्र जो रजपुरा केंद्र है वहां पर ही ग्रामीण क्षेत्र को इंक्लूड किया गया है।
हम्म।
इसके अलावा केंद्र जो कृषि विश्वविद्यालय है, इन दोनों केंद्रों पर सुबह 10 बजे से जो वैक्सीनेशन का काम है वो शुरू हो गया है। बाकी जो 8 केंद्र हैं, जिनमें 3 केंद्र केवल मेडिकल कॉलेज में हैं और 2 केंद्र जो हैं वो जिला अस्पताल में हैं, वहां पर भी 12 बजे से जो वैक्सीनेशन है वो शुरू हो जाएगा।
जी। हम्म। जी।
उन लोगों को मैसेज भेजे गए हैं जो सरकार के पैरामीटर के आधार पर जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करा रखा था और उनको बुलाया गया है शेड्यूल के तहत और उनका आज वैक्सीनेशन होगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये बहुत ज़्यादा तादाद नहीं है, क्योंकि कुछ सेंटर दस में से आठ सेंटर ऐसे हैं जहां पर बारह बजे से लेकर और पाँच बजे तक वैक्सीनेशन होगा, यानी बहुत ज़्यादा जो वैक्सीन की उपलब्धता है वो नहीं है और इसीलिए पूरे ज़िले में केवल दस सेंटर रखे गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
सबसे बड़ी दिक्कत की बात यह है कि जो मेडिकल कॉलेज में दो सेंटर हैं वहाँ पर लगातार जो कोविड का अस्पताल है वो बना हुआ है। इसके अलावा जहाँ पर ये वैक्सीनेशन होना है उसके सटा हुआ ही एक विंडो है, वहाँ पर कोरोना लोगों के टेस्ट भी हो रहे हैं, जो कोरोना संभावित केस हैं उनके टेस्ट हो रहे हैं।
जी।
इसी तरीके से जो जिला अस्पताल है, जिनमें से जिला अस्पताल में दो और एक इरविन अस्पताल जो महिला अस्पताल है वहाँ पर एक सेंटर बनाया गया है, वहाँ पर भी जो कोरोना के टेस्ट हैं वो लगातार हो रहे हैं।
हम्म।
तो ऐसे में जो लोग वहाँ पर जा रहे हैं थोड़ा सा बच रहे हैं जाने के लिए, क्योंकि एक खौफ जो है दिलो दिमाग पर वो छाया हुआ है।
हम्म।
और बाकी जो सेंटर हैं जिनमें चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय एक सेंटर है, वो बिल्कुल खुला हुआ स्थान है और वहाँ पर भी वैक्सीनेशन का केंद्र रहेगा।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा एक मुल्तान नगर में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है, वहाँ पर भी रहेगा।
हम्म।
और अलग अलग इलाकों में कुल मिलाकर जो दस सेंटर हैं वो यहाँ रखे गए हैं।
हम्म।
जो आठ सेंटर हैं वहाँ पर बारह बजे से ये प्रक्रिया शुरू होगी, तो जो दो घंटे का डिले है वो वहाँ पर रहेगा।
हम्म।
और ये उम्मीद की जा रही है कि जिस तरीके से लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया है बड़ी तादाद में, क्योंकि जितनी आज वैक्सीनेशन होनी है उससे चार गुना लोग जो है वो रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, तो ऐसे में कुछ ही लोगों को मौका मिलेगा और उम्मीद की जा रही है कि वो लोग निकल कर भी आएंगे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म बिल्कुल संजय, इस फेज में युवाओं को वैक्सीनेट किया जा रहा है, अट्ठारह साल के ऊपर को लोगों को आज वैक्सीनेशन लगाया जा रहा है। आपसे जानना चाहेंगे कैसी तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, कितनी बड़ी संख्या में युवा यहाँ पर वैक्सीनेशन लगाने के लिए पहुंच रहे हैं?
बिल्कुल, सुबह नौ बजे से ही राजधानी लखनऊ के दस ऐसे सेंटर हैं जहां पर वैक्सीनेशन का काम किया जा रहा है और सुबह से ही लोग वो लोग हैं जो पहुंच रहे हैं, काफी बढ़ चढ़ करके लोग हिस्सा ले रहे हैं और वैक्सीन लगाने का काम उन्हीं व्यक्तियों के साथ किया जा रहा है जो जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करा लिया और अठारह से चौवालीस है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हालांकि उनको भी वैक्सीन दी जा रही है सेंटर में, जो मतलब पैंतालीस के ऊपर के हैं उनको भी वैक्सीन सेंटर दिया जा किया जा रहा है वैक्सीनेशन।
हम्म।
और हर जगह पे तीन सेंटर लगभग बनाए गए हैं, जिसमें एक फोर्टी फाइव प्लस वाले लोगों को, एक में यूथ जो अठारह से ऊपर का है पुरुष, और एक फीमेल वार्ड बनाया गया जहां पर वैक्सीनेशन का काम किया जा रहा है।
हम्म। जी जी। हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन मैं आपको बताऊं कि लखनऊ के दस सेंटर ऐसे हैं, लेकिन देहात इलाकों में कहीं पर भी लखनऊ में जो देहात इलाका है वहां कहीं वैक्सीनेशन सेंटर नहीं बनाया गया है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं वैक्सीन की जो कमी है वो दर्शा रही है कि देहात के इलाकों में को क्यों छोड़ा जा रहा है, जबकि देहात के इलाकों में भी कोविड ने बहुत तेजी से प्रकोप फैलाया हुआ है और लोगों को अपनी गिरफ्त में ले रहा है। हालांकि वहां की जांच रिपोर्ट बहुत तेजी से नहीं आ पा रही है, जांच नहीं हो पा रही है अच्छे से, तो रिपोर्ट्स नहीं मिल पा रही है, लेकिन लोग बीमार बहुत ज्यादा हैं वहां पर।
हम्म।
और हर ये माना जाए कि हर तीसरे से चौथा घर में कम से कम एक से दो पेशेंट वहां पर देखे जा रहे हैं।
हम्म।
तो देहात इलाकों में अभी वैक्सीनेशन का जो काम है उन्हें वेट करना पड़ेगा। हालांकि सीएम खुद जाकर के अवंतीबाई अस्पताल पहुंचे, वहां की निगरानी कर रहे हैं, देख रहे हैं कि किस तरीके से वैक्सीनेशन का जो कार्य है वो मिशन शुरू हो पाया है, वैक्सीन आगे कैसे आए उसके लिए भी व्यवस्था की जा रही है।
हम्म।
लेकिन फिलहाल जिसकी शुरुआत हुई है वो वैक्सीन अभी एक करोड़ वैक्सीन कल देर रात पहुंची थी, उससे पूरे प्रदेश में भेजा गया और लखनऊ में भी पांच बजे तक वैक्सीने जो वैक्सीनेशन का काम है वो होगा।
हम्म। बिल्कुल, धीरेन्द्र भी हमारे साथ हमारे संवाददाता प्रयागराज से जुड़े हैं।
मनीष।
धीरेन्द्र, कहीं ना कहीं यहाँ पर वैक्सीन की, की कमी साफ तौर पर देखने को मिली है और इसी वजह से कहीं ना कहीं कई राज्यों ने वैक्सीनेशन प्रोसेस को अभी फिलहाल रोक दिया। उनकी तरफ से कहा गया है दो से तीन दिन बाद ये प्रोसेस एक बार फिर से शुरू होगा। प्रयागराज की अगर बात की जाए तो कितनी डोज यहाँ पर पहुंची है और इस फेज में कितने लोगों को वैक्सीनेट किया जा सकेगा?
देखिए, जो, जो संगम नगरी प्रयागराज में जो प्रशासनिक जो लक्ष्य रखा गया है वो तीन हजार लोगों को वैक्सीनेशन की जो लक्ष्य रखा गया है, इसके लिए बाकायदे दस केंद्र पूरे जिले में बनाए गए हैं जो वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन वहां पर किया जाएगा, जिसमें छह केंद्र शहरी इलाके में है और छह, चार ग्रामीण इलाकों में है।
हम्म। जी।
ग्रामीण इलाकों में जो भी केंद्र बनाए गए हैं वो कोटवा है, जसरा है और एक पीएससी केंद्र बनाया गया। तो इस तरीके से दस केंद्रों पे वैक्सीनेशन हो रहा है। लेकिन जिस तरीके से कोरोना का कहर संगम नगरी में लगातार जारी है, अगर पिछले चौबीस घंटे की मौतों की आंकड़ा की बात की जाए तो पच्चीस लोग कोरोना संक्रमित लोगों की मौत हो गई।
हम्म।
तो एक तरफ जहां वैक्सीने, वैक्सीनेशन की कार्य शुरू हो गया, वहीं पर अभी भी लोग कोरोना के खौफ से अपने घरों में हैं, लोग डरे हुए हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और निश्चित तौर पर जिस तरीके से लगातार संगम नगरी में कोरोना से मौत हो रही है, कोरोना संक्रमित मरीजों की जो तादाद है वो लगातार बढ़ रही है, उससे लोग खौफजदा भी हैं। जी।
बिल्कुल, नरेंद्र, आपसे जानना चाहेंगे मेरठ में कितनी वैक्सीन के डोज पहुंचे हैं और क्या कुछ लक्ष्य रखा गया, कितने लोगों को इस फेज में वैक्सीनेट किया जाएगा?
देखिए, जो डोज है उसके बारे में तो जानकारी नहीं है, लेकिन ये बताया जा रहा है कि करीब 6000 ऐसे लोग हैं जिनको वैक्सीन जो लगनी है, उनकी उम्र जो है 18 से 44 साल के बीच है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके अलावा जो केंद्र सरकार का प्रोग्राम वैक्सीनेशन का चल रहा है वो यथावत चलता रहेगा।
हम्म। हम्म।
क्योंकि दो तरह की दिक्कतें हैं, एक तो वैक्सीन की कमी है, बहुत ज़्यादा वैक्सीन नहीं है, इसीलिए बहुत सारे सेंटर इस बार नहीं खोले गए हैं नए कैंपेन के लिए।
हम्म। हम्म।
और दूसरी तरफ जो स्वास्थ्यकर्मी हैं वो भी सीमित मात्रा में है, इसीलिए जो सेवाएं हैं वो हर जगह नहीं मिल पाएंगी, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में जो स्वास्थ्यकर्मी हैं वो कोविड पॉजिटिव हैं और अपने घरों में आइसोलेट हैं या फिर किसी अस्पताल में भर्ती हैं।
हम्म। हाँ।
तो ऐसी स्थिति में बहुत सारी मजबूरियां हैं स्वास्थ्य महकमे के सामने और बहुत बड़े-बड़े चैलेंजेज हैं।
जी। हम्म।
इसी की वजह से केवल 10 सेंटर रखे गए हैं और ये सारे सेंटर जो हैं वो या तो शहर में ही हैं या फिर शहर के बिल्कुल सटे हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
देहात के खास करके जो दूरस्थ इलाके हैं वहाँ पर कोई सेंटर नहीं है और ना ही थोड़ी-थोड़ी दूर पर जो कस्बे हैं वहाँ कोई सेंटर रखा गया है।
हम्म।
सीधी सी बात है कि जो वैक्सीन की कमी है, इसीलिए राज्य सरकार ने शुरुआती दौर में केवल 7 शहरों को चुना है जहां 9000 से ज़्यादा कोविड मरीज जो हैं वो एक्टिव हैं।
बिल्कुल। हम्म। चलिए संजय और नरेंद्र, आप दोनों बने रहिए। धीरेन्द्र, आपका बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के। इसी बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है, दिल्ली पंचायत चुनाव की।